Bhojpuri industry आजकल जिस तरह से आगे बढ़ रही है, जिस तरह से हर निर्माता, हर निर्देशक फिल्म को अश्लीलता से परे करने की होड़ में लगे हैं, ऐसे में यही लगता है कि वो दिन दूर नहीं जब दूसरों की सोच बदलेगी, नजरिया बदलेगा Bhojpuri को देखने का। कई बार आपको भी यही ख्याल में जरूर आता होगा कि हमारे Bhojpuri स्टार्स इतने टैलेंटेड हैं, बिना किसी एक्टिंग स्कूल के वो अभिनय की बारीकियों को समझते हैं। ऐसे में भला ये अपनी एजुकेशन में पीछे कैसे रह गए? चलिए इस बात पर नजर डालते हैं। बात करते हैं सबसे पहले khesari lal yadav की। ये Bhojpuri के ऐसे सुपरस्टार हैं जिनके अभिनय के दर्शक दीवाने हैं, पर जब बात होती है डिग्री या पढ़ाई की तो खेसारी इसमें बहुत ही पीछे रह जाते हैं। दरअसल खेसारी के पिता बहुत ही गरीब थे, वो एक किसान थे और ऐसे में जिस तरह उन्होंने अपने सारे बच्चों को पाला वही बहुत कठिन था। उस वक्त खेसारी के घर की स्थिति बहुत ही खराब थी। khesari lal yadav ने खुद इस बात को कई बार कबूल किया है कि उन्होंने अपने परिवार का पेट बड़े ही मुश्किलों से और बहुत कुछ करके पाला। ऐसे में वो चना बेचते थे, कैसे लिट्टी चोखा बेचते थे अपने परिवार के लिए। घर की परिस्थिति खराब होने के कारण खेसारी पढ़ाई लिखाई नहीं कर पाए। pawan singh Bhojpuri के शेर सिंह कहे जाते हैं, जिनके गाने देश में ही नहीं विदेश में भी चर्चा में रहते हैं। pawan singh पढ़े लिखे तो हैं, पर डिग्रियों के नाम पर उनके पास भी कोई जवाब नहीं रहता। pawan singh ठीक ठाक घर से ताल्लुक रखते हैं, पर उनका मन कभी भी पढ़ाई में नहीं लगा। ऐसे में वो बहुत ज्यादा डिग्रियां हासिल नहीं कर पाए। अब बात करते हैं हम सभी के nirahua यानी दिनेश लाल यादव की। nirahua अंगूठा छाप नहीं है। जी हाँ, दिनेश लाल यादव पढ़े लिखे हैं, पर पढ़ाई में उनका मन भी ज्यादा नहीं लगा। बहुत कम ही समय में उन्होंने गाना गाना शुरू कर दिया था और जगह जगह परफॉर्म करते थे। उनका पहला एल्बम देखकर आप उन्हें पहचान भी नहीं पाइएगा। अपने गानों की वजह से ही उन्होंने पढ़ाई को पीछे छोड़ दिया। वैसे आज ये सितारे जिस मुकाम पर है वहां तक पहुंचने के सपने कई डिग्री धारक देखते हैं। Bhojpuri जगत से जुड़ी सभी खबरों, सुनी अनसुनी बातों को जानने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए।